Sher और chuhe ki kahanikahani. एक बार एक sher था, वह पेड़ के नीचे सो रहा था और अचानक ऊपर से एक चूहा गिरा sher के ऊपर और खेलने लगा। Sher ने उसे पंजे के नीचे दबा लिया और थोड़ी देर बाद उसे छोड़ दिया। तभी चूहा बोलता है कि मैं भी कभी तुम्हारी मदद कर दूँगा और चला जाता है। एक दिन शिकारियों के जाल में sher फंस जाता है। Sher ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगता है। तभी चूहा सुनकर वहाँ पहुँचता है और उसकी जाल को काटकर sher को शिकारियों से मुक्त करवा देता है। तभी sher और चूहा अच्छे मित्र बन जाते हैं।